इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि Database क्या है। Database एक ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन है इंफॉर्मेशन का। ऐसा इंफॉर्मेशन जो हम किसी इंस्टीट्यूशन, किसी कॉलेजेस या किसी शॉप का सेल्स रिकॉर्ड या किसी इंस्टीट्यूशन का स्टूडेंट लिस्ट या उनका फ़ी डिटेल्स, ये सब एक तरह का इंफॉर्मेशन है। और हम इस सब इंफॉर्मेशन को किसी software में या फिर एक हार्ड कॉपी डायरी में हम उसको ऑर्गेनाइज्ड करके रखते हैं। तो जब हम उस इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर में रखते हैं तो वो क्या होता है, हम उसको Database में रखना चाहते हैं और हम उसको एक ऑर्गेनाइज्ड वे में रखना चाहते हैं ताकि हम उसको फ्यूचर में कभी भी फाइंड कर सकें, उसको एडिट कर सकें। जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो इन्फॉर्मेशन हम मार्केट से लिए या जैसा कि इंस्टीट्यूशन से या किसी शॉप का सेल्स रिकॉर्ड, वो सब हम वर्ड में रख सकते हैं, टेबल बना करके। एक्सेल में रख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा सेल्स होता है, हम वहाँ पे उसको रख सकते हैं। एक्सेस में बना के रख सकते हैं क्योंकि ये तो ऑलरेडी RDBMS होता है। Oracle, SQL server, DBase, FoxPro, ये सब RDBMS package है, RDBMS software है, Database या फिर बोल सकते हैं Database software है जिसमें हम रख सकते हैं। वर्ड एक्सेल Database software नहीं है, ये एक तरह का फ्लैट फाइल है। यहाँ पे हम रख सकते हैं जब मेरे पास बहुत कम मात्रा में रिकॉर्ड है, हम वर्ड एक्सेल में रख सकते हैं। यदि आप कुछ सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से रखना चाहते हैं तो इसके लिए ये सब Oracle, SQL server, MySQL, DBase, FoxPro बेहतर है। लेकिन अब यदि हम छोटा मात्रा में, छोटा क्वांटिटी में बात करें तो वर्ड भी अच्छा है, एक्सेल भी अच्छा है, एक्सेस भी अच्छा है, ये सब में आप रख सकते हैं। यानी ये सब एक तरह का Database जैसा काम कर रहा है। जैसे आपको वर्ड में रखना है तो हम वर्ड में रखने के लिए टेबल बनाएंगे और टेबल में हम रख सकते हैं। यदि आपको एक्सेल में रखना है तो हम एक्सेल में जाएंगे और कुछ इस तरह से हम एक्सेल में रख सकते हैं। तो आप ये सब Database है। Database मीन्स क्या, ऐसा इन्फॉर्मेशन जो हम मार्केट से लेते हैं, जैसे किसी इंस्टीट्यूशन से, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से या किसी शॉप से, ये सब इन्फॉर्मेशन को हम कहीं रखते हैं ऑर्गेनाइज्ड वे में, उसी को हम क्या बोलते हैं, Database बोलते हैं। यदि आप हार्ड कॉपी में रख रहे हैं, कॉपी पे या डायरी में रख रहे हैं, तो वो Database नहीं हुआ। Database मीन्स हम किसी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, कंप्यूटर में उसको रख रहे हैं। आने वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे ये कि टेबल क्या है, रिकॉर्ड्स क्या है और बहुत सारा चीज़, छोटा-छोटा टर्म जो oracle पढ़ने से पहले या sql सर्वर या sql पढ़ने से पहले हम लोग को वो सब चीज़ जानना चाहिए। वो सब टर्मिनोलॉजी हम लोग आने वाले वीडियोज़ में पढ़ेंगे।